उही नहीं मिलती राही को मंजिल एक जुनून सा दिल में जगाना पड़ता है पूछा चडिया से किसी ने कैसे बना आसियाना बोली भरनी पड़ती है उडान बार-बार तिनका तिनका उठाना पड़ता है Welcome to NCRT VUPSC दोस्तों NCRT VUPSC में आप सबका बहुत-बहुत स्वागत है देखें इस वीडियो में हम दिखेंगे Class 12th History की जो बुक 2nd है आपकी Part 2nd जो बुक है आपकी Chapter 5 से लेके Chapter 5 से लेके Chapter 9 तक के सारे Important Questions जो इस बार Board के एक्जाम में आपके पूछे जा सकते हैं और एक ओर Important बात हमेशे हमारा क्या Target होना चाहिए? 100% तो हमारा Target 100% होना चाहिए हमने Detail में Discussions की है, Detail में Study की है और आई इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखें है Chapter 5 से Chapter 9 तक Important Questions देखें पहला Chapter है Chapter 5 तो Chapter 5 जो है आपका Through the Eyes of Travelers जो Travelers हमारी यहां पर आए जिसमें इबन बदूता हो या Francis Bernard हो या सबसे पहले जिसे अल-बरुनी आया हो तो उनकी नजर से भारत कैसा था और उन्होंने क्या क्या चीज है यहां पर देखें हमने Detail में चेप्टर डिसकस किया था इस चेप्टर की तो कौन से इंपोर्टन क्यूशन बन सकते हैं इसमें देखें क्यूशन नमर फ्रस्ट इसमें इंपोर्टन बन सकता है What are the distinctive features of किताब लहिंद? What distinctive structures used by अल-बरुनी? Distinctive features आपको बताने होंगे किताब लहिंद के बारे में यादगरी हमने पढ़ा था किताब लहिंद को कैसे लिखा गया था अलग-लग volumes में लिखा गया था इसको और अल-बरुनी किस तरीके से क्या structure यूज़ करता था कैसे वह equation पहले put करता था फिर उसका comparison करता था फिर conclusion देता था थी एक structure रूप में वह ऐसे मदब चीज़ों को लिखता था और अलग-लग volumes में लिखी गई है किताब लहिंद तो आप से क्यूशन पूछा सकता है What are the distinctive features of किताब लहिंद What distinctive structures used by अलबरुनी देखे अगर आप लोगों ने ये chapter नहीं देखा है अगला second number question पूचा जा सकता है What accounts were given by Ibn Baduta regarding cities of that time Ibn Baduta के द्वारा कौन से accounts जो है वो दिये गए थे Cities के बारे में उस duration की थे बिन बतरना यहां पर हमारे यांकी cities देखी जिसमें दौलताबाद के बारे में उसने जो अपने accounts दिये या Delhi से related उसने accounts दिये या अलगलग cities में जहां पर भी वो हमा तो उसने जो accounts अवलेबल कराए उसके बारे में आपको बताना है कैसे उसने बताया था कि यहां पर जो है markets full of people रहते थे जिसमें जो है markets में ही जो है masjid भी होती थी मंदिर भी होते थे मतलब लोगों से भरे रहते थे खचाकच मार्केट किस तरीके सामने और डिटेल डिसक्रेशन किया था तब देखा था तो दूसरा नोट कियाो पस्टल सिस्टम के बारे में जिसमें उलुक और दावा मां हमने देखा था उलुक बोले जाता था जो जिस सब्सें हो सबारे वนะคะ रिश्ग में झालजर जो निए जो किया जाता था दावा में तो उलूग और दावा के बारे में specifically आपसे पूछा रहा सकता है तो postal system जो इबन बदूता ने note किया उससे related यह इसमें आपको question पूछा रहा सकता है अगला question important है what kind of differences noted by burnier between Mughal India and Europe regarding land ownership land ownership को लेकर burnier जो था specifically criticize कर रहा था Mughal India को उसने कहा था कि यहां पर private ownership allowed नहीं है जिसके कारण लोगों के अंदर के है अपनी जो जमीन उसको develop करने की इच्छा ही नहीं होती तो किस तरीके से उसने criticize किया था Mughal India को कि यहां पर हमारे हमारे मतलब यूरोप को compare करके उसने बोलता हमारे यहां पर land ownership है इसले developmental चीज़े हो रही है वहां पर तो उसका जो difference उसने note किया था burnier ने land ownership को लेकर वो पूछा जा सकता है आपसे अगला question आपसे पूछा जा सकता है how did Al-Baruni equated and deferred the caste system prevalent in the subcontinent with the other society Al-Baruni ने याद के लिए chapter जब उनमें discuss किया था उसमें देखा था Al-Baruni ने compare किया था India के अंदर जो caste system prevalent था उसको partial system के साथ compare किया था उसने बताया था कि वैश्या के अंदर तो क्या है हमारे यहां पर भी system divide होता है हमारे यहां के जो caste system जिस तरीके से discrimination और और कई सार चीजे पर चली थी उसको फिर उसने criticize भी किया था तो सब content यहां पर रेफर करके बोल रहा है इंडिया को तो अल-बरुन ने जो चीज एक्वेट की थी caste system से रिल्टेट हो कैसे उसने differ किया था जो को हमारे society को अपनी society से compare करने के दौरान वो आपको पुछा सकता है इसमें कुछ important questions बन सकते हैं आपके question number first बन सकता है integration of cults जो आपका पहला topic भी है इसमें हमने detailed discussion किया था तब समझा था integration of cults क्या integration of cults integration of cults का मतलब है अलग-अलग चीजें जो अलग-अलग हमारे जो ethics वगरे जो एथनिक जो चीजे परचलित है समाज में तो किस तरीके से जो है जैसे हमने example देखा था याद कीजी इसमें शुरू में ही आपको बताया हुआ जगनात पूरी के बारे में तो जगनात में तो उनके shape में आपको पूरा अंतर मिलेगा तो किस तरीके से फिर बाद में जो है बगवान जगरनात को relate कर दिया गया यह बगवान विश्नु का उतार है या जो है किसी देवी की पूजा की जाती थी तो उसको पारुती माता का उतार मान बना दिया जाता था या इस तरीके से वो integrate अलगला cults है ना वो कैसे integrate करते हैं इस पूरे बड़े जो हिंदुईजम का structure है उसमें तो यह आपकी term है integration of cults अगला आपके question बन सकता है भक्ती tradition divide की थी दो important categories में तो आपसे कौन-कौन सी थी इसमें आपने देखा था निर्गून और सगून, सगून भक निर्गुन्भक्ति में shape less devotion व मीष्वास किया यता है कि वह कोई shape नहीं है उसको आप किसी shape के रुप में नी देख सकते सगूनमे सा रूतार के पूच करता है राम जी के कर्शन के रूप में हो सगून भक्ति होगी, कोई नंगोई shape दी जाती है, shapes less devotion हो punya बगवान निर्ग परकार है करन् Mister Soh our question बन सकता है इकaina बहात इंप्रेंट है तो आ खुला से हाओ अलेवार्ज नियनार्णार निया न्यानर्ण मैं आता है जो भगवानगों स्सक्विitta कर देयार्ण के तो साहथ है शाहित You travelling इवन रूलर्स ट्राइट विन देर सपोर्ट एंड गेव पैट्रोनेस तु दें देफाइन तो यह जो स्टेट्मेंट है आपकी, कि हाव अल्वाज न्यानार्स बिगें पॉपलर एंद साथ रिजन कि अल्वाज न्यानार्स किस तरीके से पॉपलर हुए साथ रिजन में और रूलर्स भी कई बार ट्राइ करते थे उनका सुपोर्ट गीन करने के लिए उनको पैट्रोनेस देने के लिए, और रॉयल पैट्रोनेस हुने समझा तो क्या हुता था, कि बड़े कवानएपर जो है इस तरीके जो साथ रोसन त cotton тоб과ते हुता था, और अधिक वैड़ेडर बन और जो discriminated untouchables हो या women हो उन्होंने बड़े प्रवाने पर अलवाज नयानर जो moments थे उनके साथ अपने आपको जोड़ा था क्यों क्योंकि वो जो discrimination वगरा system या caste discrimination वगरा है उस चीज़ को अलवाज नयानर ने नका रहा था और उन्होंने बोला था women भी पूजा पार कर सकती है तो women भी बड़े प्रवाज नयानर जो moment थे उनके साथ जूड़ी थी और obviously जब इनके पास इतना support था तो ruling elite जो थी royal class थी राधा लोग थे वो भी क्या देते थे इन्हें patronage देते थे अगला अगला question आपके बन सकता है write a note on popular practice of Islam Islam की popular practice पे आप note लिखिए तो किस तरीके से आप इसमें note लिख सकते हैं mosque के बारे बता सकते हैं कि prevalent है जातर जगें एक ही तरीक का system बनती है और और जो important चीज़ें जो prevalent है society में Islam के अंदर जो universally follow की जाती है वो सर्चीज आप इसमें बता स सकते हैं अगला question आपके बन सकता है beliefs and practices of Sufism what is royal patronage जो अभी आपको बता है royal patronage क्या है और Sufism की जो beliefs and practices है जिसमें खानखास के बारे में या Sufism के बारे में आप पता सकते हैं अगला important देखे इसमें बन सकता है आपके बेशरिया और बासरिया Sufi traditions से related similarity or dissimility बता नहीं बेश बेशरिया तो simple बोला गया है कि किस तरीके से जो शरिया जो है जो कानून इसलाम के according है जो हदीस और कुरान पर बेश्ट है उसको मानने वाले होते हैं बासरिया जो उनको उस तरीके से बड़े प्वने पर dogmatic approach के साथ नहीं मानते हैं तो इन में similarity or dissimility बतानी है देखिए अ नोट लिखने को बोला जा सकता है तो हमने देखा था कैसे एमद अगर या गोलगुंडा विजापुर उनके तीनों ने मिलकर जो है विजन अगर एंपायर के राजों को हरा दिया था तो वो थी आपकी राक्षर स्थंग्री या बैटल ऑफ तालिक हो तो उस पर नोट सकता है स्ट्राइकिंग फिचर्ण ऑकर एंपायर के स्ट्राइकिंग फिचर्ण के बारें प्रघर पटवहिएग्ण को मैं दौत बअद्धिज होते है और पहले क्या था हमने देखा था च्प्टर तो कि revenue किस पर लगाया जाता था सिर्फ जो है crop production पर लगाया जाता था तो obviously ज्यादा ज्यादा revenue generation होगा और ज्यादा ज्यादा earning होगी और ज्यादा ज्यादा earning होगी तो obviously क्या state prosperous होगा तो यह इसकी feature थे या अब्दुल ज्यादा नहीं जो account दिया था कि किस तरीके से fortification बहुत शांदार होता था seven layers में fortification होता था city के अंदर water reservoirs होते थे एवन खेट के खेट cities के अंदर होते थे fortification के अंदर होते थे तो वह बहुत बड़ा striking feature थे विजग में compare के अगला object आपसे पूचा सकता है महानवी दिभा के बारे महानवी दिभा क्या है उसमें आप बता सकते किस तरीके से rituals practice की जाती थी महानवी दिभा में या अगला थशन बन सकता है पके गोपुरम और मनप का मनदपाज के बारे में, तो गोरपुरम और मनदपाज क्या है, तो गोरपुरम कैसे हमने देगा था, जैसे आप एंट्री करते हो, तो कई सरे ऐसे तो गोरपुरम पुले जाता है, और अंदर के तरफ ही कुछ रिचूवल्स प्रेक्टिस के लिए मनदपाज होते हैं, तो मनदपाज जो है, वो भी बहुत इंपॉर्टन है, तो गोरपुरम और मनदपाज क्या है, यह पुछे रह सकते हैं आपसे, अगला आपके चप्टर है इसमें important question बन सकता है, पहला आपके name the sources available to find about the agrarian society of Mughal period, उन important sources के बारे में बताईए, जो Mughal period के से related, हमें agrarian society सारी चीज़े provide कराते हैं, तो उस duration के जो accounts available है, foreign travelers के accounts available है, या आईने अकबरी specifically, जो अकबर नामा में हमें देखने को मिलती है, या उसके लावा बाद में जो reports वगरा available है, उनसे हमें बहुत सारी चीज़े देखने को मिलते हैं, तो वो ही सारे sources है, जिसे हमें agrarian society के बारे में जानने को मिलता है, या अगर को inscriptions वगरा है, तो उनसे हमें जानने को मिलता है, अगला आपसे question बन सकता है, खुद कास्ता और पही कास्ता इसमें आपने factors responsible कौन से थे, expansion के agriculture के during 16th and 17th century, तो उसमें हम बता सकते हैं किस तरीके से जो है factors responsible थे, क्योंकि बड़े पाने पर irrigation facilities improved हुई थी, और जो system था, administration था, वो भी improvement कर रहा था, agriculture sector के अंदर, तो और भी क्या सारे factors responsible थे, expansion के लिए agriculture में, detail chapter में हमने देखे थे, 16th and 17th century division में, अगला आप से क्विशन पूछा सकता है, describe the role played by women in agrarian society, agrarian society के अंदर, women के द्वारा क्या role play किया गया था, तो हमने देखा था, किस तरीके से महिलाएं जो है, वो भी बहुत बढ़ चड़ कर, shoulder to shoulder man के साथ में work करती थी, महिलाएं और जो अलगला pictures के through भी deficit किया गया है, चप्टर जो है, access किया ज़्यादा tax, और हासिल जितना tax receive हुआ है, और उसके लिए अलग से official support किया ज़्यादा थे जैसे ameem gujar हो, तो land revenue system बारे आपके पूछा जा सकता है, अगला question आपके पूछा जा सकता है, limitations जो आईने एकबरी के साथ relate करती है, आईने एकबरी की अपनी limitations जो है उसको बताईए, तो limitations के हैं, obviously आईने एकबरी जो है, एक कौन सा angle देती है, मैं राजा के perspective का angle देती है, इसमें बहुत सर चीज़ें हो सकता है, नहीं सामिल की दी है, और भी कैसारी इसकी limitations है, इसकी कमिया है, आईने एकबरी की, देखे, अगला आपके जो chapter है, theme number 9 है, आप उसके important जो है, accounts वगरा available होते थे, और printing वगरा का काम होता था, सुलाहिकुल क्या है, सुलाहिकुल important जो दीन स्टार्ट किया गया था, जो piece से related इसको describe किया था, अमीर जो है, अबुल फजल ने, अकबर नामा के उपर लेख लिक नहीं हो बोल आ सकता है, अकबर नामा क्या है तो अकबर नामा हमने देखा था, कि इसमें तीन किताबें समलित हैं, अकबर नामा के अंदर specifically, और इसके लगा question बन सकता है, आपके note on मंसबदारी system, मंसबदारी system जो है, उस पर note लिखे, तो किस तरीके से मंसबदारी system के अंदर जो है, अलग-अलग चीजें जो है, वो प मंसबदारी system के बारे में पुछा सकता है, इसकी merits या demerits के बारे में पुछा सकता है, तो administration की smoothness के लिए merit अपॉण किया जाता है, लेकिन बड़े वेमाने पर जो है, हो क्या करते थे, पैसों के पर बाद ही करते थे, इसकी demerits में आ सकता है, और कई सारी चीजें आप, detailed discussion क पुछा सकता है, describe the daily routines and special festivities, जो daily routines है, special festivities जो है, associated with the Mughal court, तो Mughal court के साथ में जो daily routines और special festivities थी, उसके बारे में बताएए, तो देखे, इसमें जो है, आप बता सकते हो, किस तरीके से daily routine में क्या होता था, जिसमें हमने देखा था, जहरो का दर्शन के बारे में हमने detail chapter में पड़ा था, किस तरीके से धरो का दर्शन होता था, जो राजा है, खुद आता था, और मतलब, बालकनी से आके धरो का दर्शन देता था, और इसके कई सारी चीज़े हैं, जिसमें राजा की अपनी important position होती थी, importance, उसका throne होता था, जो center of power होता था, court के अंदर, mobile court में उसकी अपनी important position होती थी, court की भी physical arrangement इस तरीके से होती थी, कि राजा की power लगे, और जो है, जो राजा के करीबी होते थे, वो राजा के साथ में बैठते थे, और social control होता था, court का society को उपर, तो इस तरीके से और भी कही सारे चीज़ें, जो है, festivals वेगरा, जो है, कही सारे festivals को celebrate किया सकता है, how did many sources tell that the divine light was associated with the mughals and many visual accounts also deposited the same, defined, कैसे अलगलग sources बताते हैं, कि मughal, मughal के साथ में, जो है, divine light associate की गई थी, और अलगलग visual accounts जो है, इस चीज़ को परदाशित करते हैं, इस चीज़ को बताईए, देखें, इस चीज़ में, जो है, जैसे वो chapter जब हमने पढ़ा था, तो यहाँ पर देखी, यह जब हमने chapter देखा तो जिसमें आपके point दियावा है, कि the ideal kingdom के अंदर divine light, जिसमें कही सारे court के chronicles available जो है, वो बताते हैं, कि किस तरीके से तो है, many sources to show that the power of the mughal kings came directly from God, कि मughal के पास जो powers हो, किसे सीधी बगवान से है आती है, देखें, यह हमने मौ सके कि यह हमें रूल करने के लिए बने है, तो यह एक तरीकी की strategy होती थी, तो इसमें देखें, जैसे जो आपके question पूचा गया था, तो इसमें बता सकते हो, आपकी court chronicles जो है, इस चीज़ पर डूप करते हैं, आपनी attention, कि that the power of the mughal kings came directly from the God, और एक ऐसे legend, ऐसे कहानी पर च and the offspring she bore carried this divine light and passed it from generation to generation, और जो उसे जो बच्चे ने जनम लिया, वो उसके उपर कहा थी, एक divine light थी, एक देवे, उसमें उड़ जा थी, एक शक्ती थी, और वो generation to generation pass हुई, या अबूल-फजल के तौरा जो चीज़ लिखी गी है, जैसे, mughal kingship as the highest station in the hierarchy of objects receiving light emanating from God, जिसको उसन से मिल रही है, भगवान से, मतलब ईश्वर से, खुदा से, जिसको उसने फरी, इजादी रेफर करके बोला, तो यह आपके question था, जो important पूछा गया था आपसे, किस तरीके से जो है, अलग-लग sources बताते हैं, divine light associate है मुगलों के साथ में, और किस तरीके से जो visual accounts है, वो इस च और उसके already available videos है, नीचे description पर आप link देख सकते हैं, अगर आप लोगों ने वो नहीं देखी, तो आप उसको जाके देखिए, आप लोगों है exam है, board exam, I hope आप लोग अच्छा perform करो, बिल्कुल fair नहीं लेना, paper का कोई phobia नहीं होना चाहिए, आप लोगों ने जितनी त्यारी क बिल्कुल complete त्यारी कोई दिकत वाली बात नहीं है, बस उस चीज़ को एक दो बार repeat करिए, और without any attention, अच्छे से exam दीजिए, और अच्छे से perform कीजिए, हो सकेगा, तो मैं एक map की video भी जल्दी ही लाने कोशिश करूँगा, और उसी के साथ ही साथ में, जो इसमें देखिए, बहुत easy numbers है, उनको तो बिल्कुल भी, जो है, lose नहीं करना, और हमारा तो वैसे भी target के 100% का target, और आप लोगी सब कर सकते हो, तो I hope आप लोग अच्छा perform करो, thank you, thank you very much.